अवसर पर निश्चित तौर पर सबके मन में स्वागत का भाव, हर्ष का भाव, उल्लास का भाव। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। इस स्वागत के भाव को आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। स्वागत के भाव की यह अभिनव बेला, अभिनव पल, यहाँ उपस्थित जनमानस एक बार जोरदार तालियों के माध्यम से हमारे प्रदेश के कीर्ति स्तंभ, विकास के पर्याय माननीय मुख्यमंत्री महोदय जी का स्वागत करें। मैं स्वागत के भावों को शब्दों के माध्यम से अभिव्यक्त करने के लिए आमंत्रित कर रही हूँ शहर के विकास के पर्याय परम श्रद्धेय महापौर पुष्यमित्र भार्गव जी को कि वे आए और स्वागत के भाव हम सब के बीच रखें। परम श्रद्धेय महापौर महोदय।
बोलिए भारत माता की वंदे वंदे। भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी और पंडित मदन मोहन मालवीय जी के चरणों में सादर नमन। आज उनकी जयंती है और हम सबका सौभाग्य है कि इंदौर के लिए आज इस ऐतिहासिक दिन के अवसर पर देश के यशस्वी प्रधानमंत्री हम सबके साथ जुड़कर मजदूरों का रुका हुआ पैसा और सोलर प्लांट की शुरुआत करेंगे और ऐसे शुभ अवसर पर प्रदेश के नए मुख्यमंत्री, एक मजदूर के बेटे, शिक्षित डॉक्टरेट, खेलों के प्रति जिनकी विशेष रुचि है, ऐसे डॉक्टर मोहन यादव जी का पहली बार इंदौर आने पर ही इंदौर को ऐसी दो बड़ी सौगात, मजदूरों का उनका हक और नर्मदा जी के चौथे चरण की घोषणा आज उनके माध्यम से होने वाली है। मैं चाहता हूं कि पूरा इंदौर, पूरा मंच करतल तालियों से उनके इंदौर में स्वागत करे, वंदन करे, अभिनंदन करे। मंच पर उपस्थित मजदूर के बेटे और इस हुकुमचंद मील के आंदोलन में पूरे जीवन, चाहे वो महापौर के रूप में हो या नगरीय प्रशासन मंत्री के रूप में हो, अपनी बेहतरीन और महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले हम सब के सम्माननीय आदर के केंद्र सम्माननीय कैलाश विजयवर्गीय जी, हम सब की आदरणीय इंदौर को पूरी दुनिया में स्थान देने वाली, पहचान देने वाली सुमित्रा ताई, यशस्वी सांसद श्री शंकर ललवानी जी, मंच पर उपस्थित श्री तुलसी सिलावट जी, सभी सम्माननीय विधायक, जनप्रतिनिधि, पार्टी के पदाधिकारी और इंदौर की प्रबुद्ध जनता। ये इंदौर के लिए सौभाग्य की बात है कि प्रदेश में नए मुख्यमंत्री के रूप में हमको डॉक्टर मोहन यादव मिलते हैं और इंदौर के लिए कोई पहला फैसला वो करते हैं तो 40 साल पुराने मजदूरों के संघर्ष को समाप्त करने का फैसला लेकर साढ़े चार सौ करोड़ रुपए सैंक्शन करते हैं। ये इसलिए संभव है कि जिनके पिताजी ने हीरा मिल में काम किया हो, जो खुद मजदूर के बेटे हो, वो ही मजदूर की पीड़ा समझ सकते हैं। मैं उनका इस निर्णय के लिए अभिनंदन करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ। लेकिन आज और सौभाग्य की बात है कि इंदौर की जो सबसे बड़ी समस्या है वो जलूद से मां नर्मदा जी को इंदौर लाने पर होने वाले खर्चे की है। एक तो नर्मदा जी का चौथा चरण हमको मिलने वाला है। दो, सोलर प्लांट लगाकर 60 मेगावाट बिजली पैदा करके अपने बिजली के खर्चे को कम करने वाला देश का पहला ऐसा नगरीय निकाय है जो जनता के पैसे से सोलर प्लांट लगाएगा। ग्रीन बॉन्ड और पब्लिक इशू के माध्यम से पैसा इकट्ठा कर कर सोलर प्लांट लगाने वाला है। मैं इस निर्णय के लिए उनका धन्यवाद करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। आज अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्मदिन है, सुशासन दिवस है। मंच पर उपस्थित ऐसे सभी लोग जिनका हुकुमचंद मील के निराकरण में योगदान रहा है, रमेश मेंदोला जी, सारे जनप्रतिनिधि, माननीय न्यायालय की जो भूमिका है उस केस को फास्ट ट्रैक पर चलाया, मैं उनका भी अभिनंदन और धन्यवाद करता हूँ। हमारे पत्रकार साथी जो लगातार इस मुद्दे को जिंदा रखे हुए थे और विशेष रूप से मजदूरों के वो नेता जिन्होंने 1650 हफ्तों से ज्यादा, ये भारत की आज़ादी के बाद का रिकॉर्ड है कि ये सबसे चल-, जल्दी लंबा चलने वाला मजदूरों का संघर्ष है, उनका नेतृत्व करने वाले सभी यूनियन के नेता, मजदूर साथी, उनको भी मैं प्रणाम करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ। और इंदौर की जनता का धन्यवाद जो लगातार इस काम में उनके साथ रही। हम सबका सौभाग्य है माननीय प्रधानमंत्री जी जो ग्रीन बॉन्ड, सोलर एनर्जी मजदूरों के हित में बहुत संवेदनशील है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने जब ये जानकारी उनको दी तो उन्होंने कहा कि इस कार्यक्रम में मैं भी जुड़कर मजदूरों का हक देने का काम करूँगा। मैं उनका भी हृदय से धन्यवाद करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। इंदौर की ये विकास गाथा अब ऐसे ही आगे बढ़ती रहेगी। लेकिन इस अवसर पर माननीय मुख्यमंत्री जी, आप पहली बार इंदौर आए हैं, मैं पूरे इंदौर की तरफ से आपसे एक बहुत छोटी मांग रखना चाहता हूं। माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि हम जल्द ही भारत में ओलंपिक करवाने वाले हैं। मेरा आपसे आग्रह है कि इंदौर भी देश में एक ऐसा स्थान बने जहां पर ओलंपिक में से कोई एक खेल इंदौर में हो। और जैसा आप कुश्ती के प्रति विशेष रुचि रखते हैं, कुश्ती आप खुद करते रहे हैं, इंदौर में कुश्ती को बढ़ावा करने का काम ताई और कैलाश जी ने किया है, तो मैं चाहता हूं कि इंदौर में ओलंपिक स्टैंडर्ड का एक कुश्ती का मैदान और एकेडमी की ट्रेनिंग ओलंपिक होने के पहले तैयार हो जाए, उसकी घोषणा यदि आप करेंगे तो इंदौर को खेलों में प्रोत्साहन मिलेगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। और मैं ससम्मान आमंत्रित कर रही हूँ परम श्रद्धेय कैलाश विजयवर्गीय जी को कि इस अवसर पर हम सभी का मार्ग प्रशस्त करते हुए हम सबको आशीर्वचन प्रदान करें। परम श्रद्धेय कैलाश विजयवर्गीय जी।
बोलिए भारत माता की। इंदौर की आवाज है क्या ये? इंदौर वालों की आवाज है क्या ऐसी? बोलिए भारत माता की, भारत माता की। ये साउंड वाले ध्यान दे जरा, मंच पे इको हो रहा है और जो बोल रहा है वक्ता उसकी आवाज यहाँ कुछ भी समझ में नहीं आ रही है, इसलिए जरा थोड़ा सा मेरा ख्याल है कि पेस कम करेंगे तो आवाज थोड़ी सी ठीक आएगी। साउंड वाले जरा ध्यान दे दें थोड़ा सा, जो वक्ता बोल रहा है उसकी आवाज मंच पे बैठे हुए व्यक्ति को कुछ समझ में नहीं आ रही, इको हो रहा है मंच। बोलिए भारत माता की, अहिल्या माता की। मंच पर उपस्थित हमने अहिल्याबाई को तो नहीं देखा, पर अहिल्या जैसा काम करने वाली ताई को देखा है। जरा तालियां बजाकर उनका स्वागत करें आप। मध्य प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री जो स्वयं एक मजदूर के बेटे हैं, और मजदूर का दर्द क्या होता है और मील बंद होने के बाद दर्द क्या होता है, इसका एहसास हमारे प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री मोहन यादव जी का था। इसलिए तालियां बजाकर जरा उनका भी अभिनंदन करें। दोनों हाथ ऊपर उठाकर तालियां बजाएं जरा। मंच पर उपस्थित हमारे महापौर जी आदरणीय सिलावट जी, भाई नगर अध्यक्ष हमारे गौरव जी, रमेश मेंदोला जी, एक नंबर का विधायक तो मैं खुद ही हूँ ना आजकल, मेरे को याद ही नहीं रहता, मैं सोच रहा था एक नंबर का विधायक कौन है।
दो नंबर के विधायक रमेश जी, तीन नंबर के राकेश जी, चार नंबर के मालवी जी, मालिनी जी, पाँच नंबर के बाबा साहब। मधुभैया नहीं आए? मधुभैया, हाँ, मधुभैया ने भी बड़ा शिकार किया, जरा तालियाँ बजा के मधुभैया के बड़ा शिकार किया इन्होंने। भाई मनोज पटेल जी, मंच पर उपस्थित सभी हमारे नेतागण, सबके लिए तालियाँ बजा दीजिए जरा। अब आप अपने आप के लिए ताली बजा दीजिए कि इंदौर का आज का दिन ऐतिहासिक है, आज मजदूरों का दिन है। और मैं समझता हूँ विश्व के इतिहास में इतना बड़ा आंदोलन मजदूरों का कहीं नहीं चला होगा जितना कि हुकमचंद मिल के हमारे नरेंद्र श्रीवंश और उनकी टीम ने किया। जरा दोनों हाथों पर उठाकर तालियाँ बजाएँ। आंदोलन तो इनका लंबे समय से चल रहा था और उद्योग विभाग की जमीन है कि नगर निगम की, इस पर विवाद हुआ। इत्तेफाक से मैं नगर निगम का मेयर था, जब मैंने कह दिया मेरी जमीन है और उद्योग मंत्री बना तो अधिकारियों ने बोला हमारी जमीन है। मैंने अधिकारियों को कह दिया कि मजदूर हमारे हैं और ये इसलिए जमीन ये नगर निगम की ही रहेगी और नगर निगम की जमीन हो गई। उसके बाद हमारे शानदार महापौर ने बड़ा दिल करके मजदूरों को ये उपहार देने की कोशिश की है। जरा महापौर जी के लिए भी तालियाँ बजाएँ। आप सोच सकते हैं किसी प्रदेश का मुख्यमंत्री शपथ ले और पहली फाइल कौन सी की उन्होंने? हमारे इंदौर के मजदूरों की, क्योंकि वो मजदूर के बेटे हैं, मजदूर का दर्द समझते हैं, इसलिए दोनों हाथ ऊपर उठाकर तालियाँ बजाकर हमारे मुख्यमंत्री जी का अभिनंदन करें जिन्होंने अद्भुत कार्य किया है। हमारे हाउसिंग बोर्ड के चेयरमैन भी यहाँ पर बैठे हैं, तिवारी जी, उन्होंने भी बड़ा दिल किया, पर उनको फायदा होगा, यह उनके लिए फायदे का बिजनेस है। क्यों भाई, आईडीए के हमारे चावड़ा जी, गलत तो नहीं कह रहा हूं मैं? उनका भी फायदा होगा, मजदूरों का भी फायदा होगा। मुझे बहुत गर्व है, इंदौर एक गौरवशाली शहर है। बारह बजे जुड़ेंगे प्रधानमंत्री, मैं एक मिनट में खत्म कर देता हूं क्योंकि समय हो रहा है, इसलिए मैं लंबी बात नहीं कहता हूं। इतना ही कहना चाहता हूं कि आज का दिन इंदौर के इतिहास में और विशेषकर मजदूरों के लिए बहुत महत्व का दिन है। इंदौर शहर जो मजदूरों के नाम से पहचाना जाता था, किंतु मजदूर आंदोलन के नाम से भी पहचाना जाएगा, जहाँ बत्तीस साल तक मजदूरों ने आंदोलन किया। और इसलिए इन सब मजदूरों के लिए जरा तालियाँ बजाकर स्वागत करें।
मैं ज़्यादा, मैं बोलना तो काफ़ी कुछ चाहता था, किंतु समय कम है, प्रधानमंत्री 12 बजे जुड़ने वाले हैं और इसलिए माननीय मुख्यमंत्री जी को भी अपनी बात कहना है। आप सबका अभिनंदन करता हूं, प्रणाम करता हूं और ये वादा करता हूं कि आपने इंदौर में नौ की नौ ही सीट दी है। पांच साल इंदौर के, पांच साल बाद इंदौर का नक्शा देखना आप, विश्व के अच्छे शहरों में इंदौर शहर होगा, ये मैं आपसे वादा करता हूं। ये सुरभि साखला बहरीन में आयोजित एशियन चैंपियनशिप में पाकिस्तान के प्रतिद्वंदी को हराकर रजत पदक हासिल करने वाली है, मध्य प्रदेश की पहला, पहली खिलाड़ी है। जरा तालियां बजाकर उसका भी अभिनंदन कर दें। मैं ज़्यादा समय नहीं लेता। बहुत बहुत धन्यवाद। भारत माता की जय।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। आज इन जनमानस को मिल रही छह विभागों के माध्यम से सुरभि को, सुरभि सांखला सम्मानित हो रही है माननीय मुख्यमंत्री महोदय के हाथों। बड़े गौरव का पल, देश की, प्रदेश की यह बेटी निश्चित तौर पर समाज की सशक्त आधार है। आज जनमानस के लिए गौरव का पल, छह विभागों के 102 करोड़ उनसठ लाख की लागत के अट्ठानवे कार्यों का लोकार्पण और 322 करोड़ पिचासी लाख की लागत के जन उपयोगी योजनाओं का शिलान्यास माननीय मुख्यमंत्री महोदय जी से कर कमलों से करने का विनम्र अनुरोध, सादर आग्रह कि रिमोट का बटन दबाकर इन लोकार्पण और शिलान्यास की सौगात समर्पित करें। तालियों की गड़गड़ाहट से इस सौगात का स्वागत करें। बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं ससम्मान आदरपूर्वक अनुरोध के साथ माननीय मुख्यमंत्री महोदय डॉक्टर मोहन यादव जी से अनुरोध करूंगी कि इस पावन अवसर पर जनमानस को अपने आशीर्वचन, अपने मार्गदर्शन से प्रेरित करने का कष्ट कीजिएगा। जोरदार तालियों से परम श्रद्धेय मुख्यमंत्री महोदय जी का स्वागत करें। वे अपने विचारों के साथ आपके बीच पधार रहे हैं। जोरदार तालियों की गड़गड़ाहट से स्वागत।
मेरे साथ सभी जोर से बोलिए, जय श्री महाकाल। बोलो, अहिल्या माता की। मंच पर विराजमान हम सबके आदरणीय, जिनको हम बहुत प्रेम से ताई बोलते हैं और जिन्होंने अपनी लंबी प्रशासनिक क्षमता से अलग अलग दायित्वों का निर्वहन करते हुए देश के लोकतंत्र की सर्वोच्च संस्था हमारी अपनी पार्लियामेंट का भी सफल संचालन किया। श्रीमती सुमित्रा महाजन जी, जोरदार तालियाँ बजा करके पूर्व स्पीकर ताई जी का अभिनंदन करें। और अभी अभी जिनने मैंने कहा कि आप बोलते, लेकिन उनने मेरे लिए एक तरह से बोलने के लिए समय की गुंजाइश भी दी और सदैव स्नेह का मैं उनका पात्र रहा हूँ। हमारे सबके नेता माननीय कैलाश जी विजयवर्गीय जी, जोरदार तालियाँ बजाएँ अपने, हमारे अपने। कैलाश जी भाई साहब, दो नंबर हो, तीन नंबर हो, चार नंबर हो, एक नंबर हो, जहाँ जिस जगह महू हो, जहाँ चुनौती मिले और हमको अपने जनतंत्र की इस निर्वाचन की बड़ी लड़ाई में हमारी पार्टी को आवश्यकता हो, वहाँ उनको खड़ा कर दो और जीत निश्चित होती है। ऐसे लोकतंत्र के हमारे सबके जननायक कैलाश जी विजयवर्गीय जी, जोरदार तालियाँ बजाए कैलाश जी विजयवर्गीय के लिए। अभी अभी जिन्होंने थोड़ी देर पहले अपना भाषण समाप्त किया और आपके अपने हम सबका गौरव नगर निगम इंदौर के, और इंदौर की नगर निगम कौन सी जो लगातार एक नंबर आ रही है, तो पूरे देश में अपने स्वच्छता के लिए, अपने काम के लिए, अपने लोगों की सेवा के लिए विविध क्षेत्रों में नंबर वन नगर निगम के हमारे नंबर वन महापौर पुष्यमित्र भार्गव जी के लिए जोरदार तालियाँ बजाएँ। और मेरे प्राधिकरण के समय से साथी अलग अलग दायित्व का निर्वहन किया, हमारे सबके चहेते लोकप्रिय सांसद माननीय शंकर ललवानी जी के लिए भी जोरदार तालियाँ बजाए। शंकर लाल ललवानी जी, ये आज अपन ने मिलों के समस्याओं का समाधान में जिनका बड़ा योगदान लिया, हाउसिंग बोर्ड के काम का सफलता के साथ संचालन कर रहे हाउसिंग बोर्ड के अध्यक्ष माननीय आशुतोष तिवारी जी, उनका भी मैं अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। हमारे विधानसभा के बहुत अच्छे साथी और सरलता के धनी पूर्व मंत्री महेंद्र हार्डिया जी के लिए भी जोरदार तालियाँ, जिनको बाबा करके हम अपने सबके बीच में प्रेम से बुलाते हैं।
सांवेर से आते हैं, लगातार सभी कामों में अपनी एक अलग पहचान बनाते हैं। माननीय तुलसी सिलावट जी के लिए भी जोरदार तालियां। तुलसी भाई आप आगे बढ़ो, हम आपके साथ हैं। और ये पूरा ग्राउंड गरबे के समय से लगा करके बारह ही महीने, और एक ऐसा धुनी विधायक जो काम के मामले में तो मैं समझ सकता हूं कि रमेश मेंदोला जी का कोई मुकाबला नहीं है। जोरदार तालियां रमेश मेंदोला जी के लिए बजाएं। ओलंपिक संघ के वाह, हुकुमचंद मिल के मजदूर का बेटा, जोरदार तालियां बजाओ रमेश मेंदोला जी के लिए। ये ओलंपिक संघ के अध्यक्ष और मैं इनके साथ उपाध्यक्ष हूं। ऐसे हमारे लिए अद्वितीय अलग-अलग क्षेत्रों में काम करने वाले मेरे मित्र रमेश मेंदोला जी, हम सबके आदरणीय पूर्व महापौर, लोकप्रिय विधायक श्रीमती मालिनी गौड़ जी के लिए जोरदार तालियां बजाएं। और आपके अपने पास के ग्रामीण क्षेत्र के लेकिन युवा विधायक मनोज पटेल जी, कहाँ मनोज जी, जोरदार तालियां मनोज जी के लिए भी, जोरदार तालियां मनोज जी के लिए, सक्रिय विधायक। और मैं प्राधिकरण का अध्यक्ष था तो उज्जैन विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष को मान देते हुए सदैव सम्मान में छोटों को आगे बढ़ाना, और मधु भैया का तो कोई जवाब नहीं, क्या प्राधिकरण चलाया। हम आज भी एम आर टेन को याद करते हैं, वो जो कुशाभाऊ ठाकरे मार्ग के नाम से जाना जाता है। मधु भैया के लिए जोरदार तालियां। मधु भैया क्या अपना व्यक्तित्व है और क्या विनम्रता के आप परिचायक हैं, वाकई अद्भुत व्यक्तित्व है। तीन नंबर विधानसभा बड़ी कठिन चुनौती थी। गोलू भाई जोरदार तालियां गोलू भाई के लिए भी, गोलू शुक्ला जी, सभी जिंदाबाद, जोरदार सारे मंच के लिए जोरदार तालियां बजा भाई, पूरे सभी के लिए। हमारे अपने इंदौर विकास प्राधिकरण को नई नई ऊंचाइयों तक ले जाने वाला जयपाल सिंह जी चावड़ा अध्यक्ष इंदौर विकास प्राधिकरण, जोरदार तालियां चावड़ा जी।